Hello everyone, welcome to my YouTube channel. AutoCAD की लर्निंग सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। हमने पास्ट में एक क्लास प्रैक्टिकली हम किस तरीके से AutoCAD में वर्क करने वाले हैं वो हमने देखा हुआ था। आज है हमारी दूसरी क्लास। तो दूसरी क्लास में हम सीखने वाले हैं कि हम कैसे वर्क स्पेस को कस्टमाइज़ करेंगे। तो चलिए हम ओपन करते हैं ड्राइंग वाले सेक्शन को। यहाँ आपको, आपके सामने है ना डिफ़ॉल्ट यूज़र सेक्शन दिख रहा होगा। ये जो है पूरा डिफ़ॉल्ट यूज़र सेक्शन है, ठीक है। तो आज हम क्या सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम जो एग्जिस्टिंग वर्क स्पेस है उसको हम कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं और दूसरा न्यू वर्क स्पेस को हम कैसे क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो हम चलते हैं एग्जिस्टिंग वर्क स्पेस को देखते हैं। Now you can see here drafting and annotation वगैरह, this is a work space है। अब वर्क स्पेस में हम यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो क्लिक करके हम देखते हैं कैसे ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन हमें दिख रहा है। नाउ हम सेलेक्ट करते हैं थ्री डी बेसिक को। जब हम थ्री डी बेसिक को हम सेलेक्ट करेंगे तो आप ये देख सकते हैं Ribbon में यहाँ पे चेंजेस दिखेंगे कि जो जो है ना थ्री डी बेसिक के लिए commands होने वाली है वो सारी की सारी यहाँ विजुअल हो जाएंगी। सेम हम एक और चेंज करते हैं थ्री डी मॉडलिंग के लिए। थ्री डी मॉडलिंग पर सेलेक्ट करेंगे तो थ्री डी मॉडलिंग की ये सब सारी चीज़ें उनकी commands दिखने लगेंगी। हमारे पास बेसिकली वर्क स्पेस में ये तीन ही commands हैं या तीन ही तरीके के हमारे पास में tools होने वाले हैं जिस पे हम काम करेंगे, drafting and annotation, three D basics and three D modelling पे। जो डिफ़ॉल्ट है हमारे पास जिस पे हम मोस्टली वर्क करते हैं, हम उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। ओके, हमने सिलेक्ट कर लिया। अब ये इसके सारे tabs दिखने लगे Ribbon पे कि कौन-कौन से यहाँ पर tabs हैं और commands हैं, वो सारे के सारे विजिबल हैं। इसमें एक चीज़ और देखते हैं हम कि जैसे कि मान लो यहाँ पे टॉप में हमारे मेनू बार्स दिख रहे हैं। अब हमें किसी को यहाँ पे रिमूव करना है या किसी को ऐड करना, वो कैसे हम इसको ऐड करेंगे या हम उसको रिमूव करेंगे। Got it. तो यहाँ पे हम मान लो राइट क्लिक करते हैं। ओके, राइट क्लिक करेंगे, शो टैब पे जाएंगे। शो टैब पे जाने के बाद हम जिस भी फीचर्स को उसमें ऐड करना चाहते हैं या रिमूव करना चाहते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे दिख रहे होंगे। जैसे मान लो फीचर्ड ऐप है, फीचर्ड ऐप वाला सेक्शन कौन सा है, ये वाला है। तो फीचर्ड ऐप वाले सेक्शन पे जब हम जाएंगे, मान लो हम इसको रिमूव करते हैं तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक के शो टैब पे जाएंगे। शो टैब पे जाने के बाद फीचर टैब पे हम क्लिक कर देंगे। Now you can see here कि वो सेक्शन हमारा मूव हो चुका है, फीचर ऐप वाला यहाँ से हट गया है। अब उसी को हम फिर से ऐड करना है तो हम राइट क्लिक करेंगे, शो टैब पे क्लिक करेंगे, बॉटम पे जाएंगे और फीचर्ड ऐप पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ देखेंगे वापस यहाँ पे फीचर्ड ऐप वाला सेक्शन सॉरी दिखने लगा है। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं और हम रिमूव कर सकते हैं। तो ये तो है हमारी एग्जिस्टिंग वर्क स्पेस। अब हम चलिए न्यू वर्क स्पेस हम क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। न्यू वर्क स्पेस क्रिएट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें कस्टमाइज सेक्शन पे जाना पड़ेगा। कस्टमाइज हम जो सिलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से विंडो कुछ हमारी ओपन होगी। इसके लिए हम एक शॉर्टकट कमांड या कीज़ का भी हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम कमांड वाले सेक्शन पे जाएंगे, सी यू आई को हम टाइप करेंगे, ये क्या होगा, कस्टमाइज है। हम इसको क्लिक कर देंगे, हमारे सामने इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी। विंडो ओपन हो जाएगी तो हम यहाँ पे देखेंगे कस्टमाइज और ट्रांसफ़र दो तरीके की हमें चीज़ें दिख रही होंगी। गॉट it. तो कस्टमाइज वाले सेक्शन पे हमें यहाँ वर्क स्पेस और quick access tool bar, ribbon tool bar, सब सारी चीज़ें हमारे पास में विजिबल हैं। तो हमें क्या करना है, एक न्यू वर्क स्पेस जो एग्जिस्टिंग है थ्री वो यहाँ पे विजिबल है। अब हमें न्यू क्रिएट करना है तो वर्क स्पेस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करेंगे तो इस तरीके से न्यू वर्क स्पेस वाला ओपन सेक्शन हमारे पास ओपन हो जाएगा। हम इस पर क्या करेंगे, वापस क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे वर्क स्पेस वन करके हमारे एक सेक्शन आ जाएगा। हम उसको नाम दे देंगे, कोई भी एक्स वाई जेड हम यहाँ पे नाम दे देते हैं। मान लो यहाँ पे हमने नाम दे दिया एक्स वाई जेड, हमने ये वर्क स्पेस का क्या एक नाम दे दिया। इसके बाद हम क्या करेंगे, Ribbon वाले सेक्शन पे जाएंगे। Ribbon वाले सेक्शन पे जाने के बाद हम टैब वाले सेक्शन पे जाएंगे। टैब पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, एक न्यू टैब करके फोल्डर रिक्रिएट करेंगे। तो न्यू टैब क्रिएट कर दिया। क्रिएट करने के बाद हम इसको नाम दे देंगे, फॉर एग्जांपल के लिए होम। होम तो ऑलरेडी से है यहाँ पे, तो होम वन नाम दे देते हैं। होम वन नाम दे देंगे तो होम वन नाम देने के बाद में ये हमारे पास विजिबल हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, पैनल भी तो क्रिएट करने पड़ेंगे। तो हम पैनल वाले सेक्शन पे जाएंगे। पैनल पे जाने के बाद हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद न्यू पैनल पे हम क्लिक करेंगे तो ये पैनल वन करके आ जाएगा। हम इसको नाम दे देंगे कौन सा, बेसिक ड्राइंग एंड टूल्स। क्या नाम दे देंगे, बेसिक ड्राइंग्स एंड टूल्स। ठीक है, तो अब हमने क्या करा, ये तीनों की तीनों सेक्शन हमने यहाँ पे क्रिएट करिए कर लिए। क्रिएट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद ओपन कर दें, ओके कर देंगे। तो ओके करने के बाद now you can see अभी हमें यहाँ पे क्या है, एग्जिस्टिंग ही दिख रहा है। तो हम वापस इस सेक्शन पे जाएंगे, वर्क स्पेस पे। अभी एक्स वाई जेड करके हमारा एक नया सेक्शन यहाँ पे क्या हो गया है, क्रिएट हो गया है। ओके, हम वापस यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक्स वाई जेड को सिलेक्ट कर देंगे। तो अभी यहाँ पे क्या शो कर रहा है, the ribbon does not have any tabs या पैनल करेंटली लोडेड। मतलब कि अब जो क्या है कि Ribbon सेक्शन है उसमें कोई भी tabs और पैनल को क्या है करेंटली उसमें लोड नहीं किया गया है। That is why वो इस तरीके से दिख रहा है। ठीक है, तो हम वापस जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, कस्टमाइज़ वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। कस्टमाइज़ पे सिलेक्ट करने के बाद में हम एक्स वाई जेड को यहाँ सेलेक्ट कर देंगे। देन फिर हम Ribbon वाले सेक्शन पे जाएंगे, Ribbon में टैब वाले सेक्शन पे जाएंगे। टैब वाले सेक्शन पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डाउन स्क्रॉल करेंगे, फिर होम वन को हम यहाँ सेलेक्ट करके इसको मूव करके Ribbon वाले सेक्शन में ऐड ऑन कर देंगे। तो होम वन हमारा क्या Ribbon वन पे आ गया। बट हमें क्या पैनल भी तो असाइन करना है, तो पैनल में हमें क्या डालनी है, कमांड डालनी है। गॉट it. तो हम नीचे कमांड लिस्ट पे आ जाएंगे। अब मान लो हमें कौन सी कमांड डालनी है, लाइन कमांड। तो हम यहाँ पे लाइन सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद जहाँ पर भी लाइन कमांड दिख रही होगी हम वहाँ पे जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, उसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद में हम वापस हमारे बेसिक ड्राइंग्स एंड टूल्स वाले सेक्शन पे आ जाएंगे और इसको यहाँ पे क्या करेंगे, रो वन पे पेस्ट कर देंगे। Now you can see कि यहाँ पे पेस्ट हो गई। अब यहाँ पे इसका साइज थोड़ा सा क्या स्मॉल दिख रहा है, तो हम यहाँ पे राइट वाले कॉर्नर पे जाएंगे, स्मॉल विदाउट टेक्स्ट दिख रहा है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, लार्ज विद टेक्स्ट के साथ में क्लिक कर देंगे, तो ये थोड़ा सा लार्ज दिखने लगेगा। हम इसमें एक और कमांड ऐड कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल के लिए हम Circle command ऐड कर लेते हैं। कौन सी, Circle. Circle command ये दिख रही है, हमें चाहे तो इसको ड्रैग करके भी लेके जा सकते हैं। यहाँ पे रो वन पे लेके जाएंगे या ड्रैग पे हम छोड़ देंगे, ये यहाँ पे आ जाएगा। सेम वैसे राइट क्लिक करेंगे, इसको ले जाके हम यहाँ पे लार्ज विथ हॉरिजॉन्टल में क्लिक कर देंगे, अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद हम ओके क्लिक करेंगे। अभी भी आप देखोगे बट यहाँ पे हमारे पास कमांड नहीं दिख रही है, Ribbon तो दिखने लगा है बट कमांड नहीं दिख रही है। तो हम वापस क्या करेंगे, फिर से कस्टमाइज़ वाले सेक्शन पे जाएंगे, कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे और हम क्या करेंगे, अब इसको असाइन करेंगे। जैसे हमने Ribbon पे है ना होम को तो असाइन कर दिया है, बट होम पे हमने क्या किया है, अभी बाकी चीज़ों को असाइन नहीं किया, पैनल्स को असाइन नहीं किया है। तो पैनल वाले सेक्शन पे जाएंगे, पैनल पे हम बेसिक ड्राइंग्स एंड टूल्स वाले सेक्शन पे जाएंगे, हम इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हम इसको मूव करेंगे। मूव करने के बाद हम वापस किस पे जाएंगे, टैब वाले सेक्शन पे जाएंगे। टैब वाले सेक्शन पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे कौन सा टैब क्रिएट किया था, हमने यहाँ पे टैब क्रिएट किया हुआ है होम वन। होम वन पे हम क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, जस्ट वेट, राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद हम इसमें पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद हम उसको अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। Now you can see है कि यहाँ पे आपका टैब या जो पैनल्स हैं वो विजिबल्स होने लगे हैं। सेम इसी तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं और अपना खुद का एक पैनल्स हम क्रिएट कर सकते हैं। अब हमने तो इसमें ऐड ऑन करना सीख लिया, अब हम इसको रिमूव कैसे करेंगे? रिमूव करने के लिए हम वापस यहीं पर जाएंगे, वापस जाने के बाद हम कस्टमाइज सेक्शन पे जाएंगे। कस्टमाइज सेक्शन पे जाने के बाद एक्स वाई जेड है, इस पर हम क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और हम इसको डिलीट वाले ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। सेम हमने जहाँ जहाँ पे इसको ऐड ऑन किया है हम उसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम वापस क्या करेंगे, उसी सेक्शन पे जाएंगे। जैसे मान लो होम पे सेलेक्ट किया है तो होम पे राइट क्लिक करेंगे, इस पर रिमूव को सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। Got it. फिर सेम वैसे हम पैनल वाले सेक्शन पे जाएंगे। पैनल वाले सेक्शन पे जाने के बाद हमने इसमें क्या ऐड ऑन किया था, बेसिक ड्राइंग्स वाला सेक्शन ऐड ऑन किया था, उस पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, डिलीट वाला सेक्शन आएगा, हम उसको क्या डिलीट कर देंगे। Got it. तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसमें ऐड और रिमूव कर सकते हैं और हम अपना खुद का पैनल्स क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे अपना खुद का पैनल्स क्रिएट कर सकते हैं। Got it. तो होपफुली सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही हुई होगी। हाँ, एक चीज़ और यहाँ पे, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे वर्क स्पेस पे, यहाँ पे नाम लिखा नहीं आ रहा, ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन, तो आप डिस्प्ले वर्क स्पेस लेवल पे क्लिक करेंगे तो ये नाम यहाँ पे मेंशन होने लगेगा। ये आप इसको हटाना चाहे तो डिस्प्ले वर्क स्पेस लेवल पे भी क्लिक कर सकते हैं, तो वो नाम यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। जिस तरीके से आप रखना चाहे उस तरीके से आप इसको रख सकते हैं। तो बेसिक, बेसिकली AutoCAD की हमारी क्या है कि सेकंड क्लास थी कि जिसमें हम क्या है कि AutoCAD के बारे में देख रहे थे कि, अ, इसमें किस तरीके से हम अपना खुद का जो Ribbon है या पैनल्स है उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और किस तरीके से हम उसको ऐड ऑन कर सकते हैं या उसको हम रिमूव कर सकते हैं। तो आप इसको बार-बार प्रैक्टिस करिए, मिनिमम तीन से चार बार आप इसको ट्राई करके देखिए, अपने नाम से उसमें क्रिएट करिए, होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। इससे क्या होगा, बाकी की चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसान होने वाली है। तो साइनिंग this session.